Hello friends, how are you? This side Gurucharan. Nifty fifty को उसमें कल भी सेलिंग आई थी और आज भी सेलिंग आई थी। तो आज जो सेलिंग आई थी वो भी ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तर से नीचे ही आई थी। ग्यारह हज़ार सात सौ दस का स्टॉप लॉस लगा, बारह हज़ार सात सौ दस का स्टॉप लॉस लगा के बारह हज़ार छः सौ सत्तर से नीचे सेलिंग ही आई थी। मार्केट आ, मैंने पहले ही बोल दिया था बारह हज़ार आठ सौ से नीचे बहुत ज़्यादा वीक है मार्केट, प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। वही चीज़ हो रही है। कल भी मार्केट में सेलिंग आई थी, आज सिर्फ और सिर्फ जानबूझ के मार्केट को ऊपर आज लेके गए, कल भी लेके गए थे। तो नेट सेल में वो क्लोजिंग उसकी वीक ही क्लोजिंग हुई है, बारह हज़ार सात सौ से नीचे क्लोजिंग हुई है। और ये वीडियो भी मैंने आपसे Power Finance Corporation जो सारे पावर सेक्टर को फाइनेंस करती है, आ, उसमें नतीजों जो आए हैं उसको डिस्कस करने के लिए वीडियो बनाई है। बहत्तर परसेंट तक इसके नेट प्रॉफिट इंक्रीज़ हुआ है, क्योंकि Power Finance का काम तो आपको पता ही है, इस कोरोना की सिचुएशन में फाइनेंस ही फाइनेंस हुआ। लोगों को कारोबार की ज़रूरत है और कारोबार के लिए पैसा चाहिए। पैसा तो ये फाइनेंस कंपनी ही दे रही है आगे, तो फाइनेंस कंपनी की वजह से ही सारी मार्केट चल रही है। मतलब मैंने बोला था कि अगर मार्केट को लेके जाएंगे, मैंने पहले भी बोला है, बैंक और फाइनेंस सेक्टर ही आगे लेके जाएंगे। फार्मा सेक्टर तो ऑलरेडी चल चुका है, तो वो अभी ये आप देखो यहाँ पे बयालीस सौ नब्बे करोड़ के पास इसका प्रॉफिट जो सितंबर क्वार्टर में दिखाया गया। नेट प्रॉफिट चौबीस सौ सतानवे करोड़ आया है इन द क्वार्टर था चौबीस सौ सतानवे था, बयालीस सौ नब्बे करोड़ के पास प्रॉफिट आया। तो देखो सेवेंटी टू परसेंट प्रॉफिट अप आया है, बहुत ज़्यादा धुआंधार प्रॉफिट दिखाया गया ये। टोटल इनकम जो है वो अठारह हज़ार करोड़ के पास इस क्वार्टर में पहुंच चुकी है, पहले पंद्रह हज़ार पाँच सौ सैंतीस करोड़ थी। तो उसी को मैंने आगे आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो नतीजे आए हैं मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे लेके आया हूँ आपको। मार्केट में सेलिंग ही होनी शुरू हो चुकी है, तो पैसा सेव करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिसके पास भी पैसा है वो सेव करना, और जब टाइम होता है तभी इन्वेस्ट करे तो ज़्यादा बेनिफिट होता है। आठ हज़ार करोड़ की यहाँ पे सेल थी सितंबर दो हज़ार उन्नीस में, अभी बानवे सौ तीस करोड़ के पास सेल पहुँच चुकी है। ठीक है जी। और नीचे खर्चे जो किए इन्होंने तिरासी सौ टोटल जो प्रॉफिट बचा है बयासी सौ चौबीस करोड़ के पास। ये टोटल सारा का सारा इनका प्रॉफिट ही बच रहा है, ये सारा का सारा प्रॉफिट का ही पार्ट है, खर्चा बहुत कम होता है इनका। यहाँ पे इंटरेस्ट जो पे करते हैं अट्ठावन सौ उनतीस करोड़ पे करने के बाद चौबीस सौ पचानवे करोड़ का प्रॉफिट दिखाया गया है। पहले सतारह सौ अट्ठाईस करोड़ का था, अभी चौबीस सौ पचानवे करोड़, छः सात सौ करोड़ का कहीं ना कहीं जंप आया इनमें। और जो नेट प्रॉफिट एंड में बचा दो हज़ार पचासी करोड़ के पास बचा है, ग्यारह सौ सत्तावन करोड़ का पहले था। यहाँ पर नौ सौ करोड़ यानी कि हज़ार करोड़ के पास इनका प्रॉफिट बढ़ के आया है। ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। पावर सना कंपनी काफ़ी अच्छी रिप्यूटेड कंपनी है, ये फाइनेंस सेक्टर को, पावर सेक्टर को फाइनेंस करती है। ये स्टैंड अलोन थे। अब मैं आपको कंसोलिडेटेड नतीजे दिखाऊंगा। यहाँ पर सेल देखो भाई, चौदह हज़ार करोड़ की सेल थी पहले, चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ की सेल थी, अभी ये नेट जो है सोलह हज़ार नौ सौ करोड़ की सेल टोटल दिखाई गई है। ये जून क्वार्टर की थी। अभी जो नतीजे हैं वो आपको मैंने दिखा दिए कि अठारह हज़ार करोड़ के पास कंसोलिडेटेड अभी नतीजे यहाँ पर पब्लिश नहीं हुए हैं, तो उसका तो सिर्फ आ, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर लास्ट ईयर के जो थे मुनाफा मैंने आपको दिखा दिया है कि तीन हज़ार उनतीस सौ करोड़ के पास थे। देखो अट्ठाईस सौ अस्सी करोड़ आ रहा नेट, तो वही अभी बयालीस सौ करोड़ के पास प्रॉफिट दिखाया गया है। यहाँ पे अभी सितंबर के नतीजे नहीं पब्लिश हुए हैं। तो जिसने भी शेयर में ट्रेड करना हो सिंपली दो रुपये का स्टॉप लॉस लगाना, आपने सिंपली नाइन्टी नाइन रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप बाय कर सकते हो। नाइन्टी नाइन से नीचे मत बाय करना, मैं पहले बोल रहा हूँ। फिर ये आपको एट्टी फाइव तक गिरेगा, ये नाइन्टी और एट्टी फाइव तक गिरेगा। ये दो रुपये का स्टॉप लॉस लगाना तो मेरा ऊपर का टारगेट जो होगा सीधा ही वो एक सौ दस तक का पोजिशनल टारगेट होगा, एक सौ दस तक ये आएगा ही आएगा, जिस तरह से नतीजे दिखाए गए हैं। एक सौ दस से ऊपर फ्रेश तेजी बनती है तो एक सौ दस से ऊपर फिर डायरेक्ट ये एक सौ सतारह तक का जाएगा टारगेट लॉन्ग टर्म में। तो कहीं ना कहीं पंद्रह बीस परसेंट की रिटर्न हाँ अभी है इसमें, और उस रिटर्न को मद्देनज़र रखते हुए आप लोगों को मैंने स्टॉप लॉस शेयर कर दिया हुआ है कि 99 का स्टॉप लॉस जिसके पास भी पड़ा होगा उसके लिए ये आ, आ, मैंने रिकमेंड किया है। 99 से नीचे मत रखना चाहिए, जिसने फ्रेश दस रुपये के ट्रेड के लिए बाइंग करनी हो तो वो कर सकता है। और जो मैंने आज ट्रेड लिया था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जो मैंने आज ट्रेड किया था ये मेरा व्हाट्सअप का आज देखो टुडे का है, ये मैंने ग्यारह हज़ार सात सौ साठ का पहले ही बोल दिया था कि रेजिस्टेंस है मार्केट में। ये सिंपल मैं आपको दिखाई देता हूँ, यहाँ पर बारह सात सौ साठ का रेजिस्टेंस है।
तो डाउन साइड मैंने पहले ही बोलते बारह हज़ार छः सौ पचास तक मार्केट आएगी सुबह नौ इकतीस में, वो देखो आप चेक भी कर सकते हो, बारह हज़ार छः सौ चालीस तक मार्केट गई गई है, बारह हज़ार छः सौ चालीस तीस तक गई है। तो कोटक महिंद्रा को सेल किया सतारह सौ नब्बे, तब ये सतारह सौ सेवेंटी फाइव के पास चल रहा था। नीचे का टारगेट सतारह सौ देखो आप चेक कर लेना, वहाँ पे सतारह सौ सत्तावन का लो लगा हुआ है। पहले सुबह ही इसको सेल दे दिया था मैंने। बैंक निफ्टी नौ बज के बयालीस मिनट पे सेल दे दी थी, अट्ठाईस हज़ार सात सौ से अट्ठाईस हज़ार साढ़े चार सौ के पास ट्रेड कर रही थी। तो मेरा टा, टारगेट देखो अट्ठाईस हज़ार कितने का टारगेट, मेरा ट्वेंटी एट थाउजेंड का टारगेट था। ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली मैंने अट्ठाईस हज़ार का टारगेट लिखा हुआ है। तो निफ्टी वहाँ पे, बैंक निफ्टी वहाँ पे आई ही आई है। और निफ्टी को भी मैंने बोला था बारह हज़ार छः सौ पचास तक है। रामको सीमेंट को सेल किया था, तो इसमें कम मूवमेंट आई है, बट I थी इसमें मूवमेंट। तो एक्सिस बैंक को सेल किया था छः सौ पाँच के पास, चार के पास सेल किया था, तो पाँच सौ छियानवे सतानवे के पास, बान तिरानवे के पास वहाँ पे बुक किया। आईसीआईसीआई बैंक को चार सौ सत्तर का टारगेट था, वहाँ पे बुक किया। रेडिको खैतान को चार सौ चौवन के पास बुक किया, सेल किया था इसको। और फिर उसके बाद निफ्टी को दोबारा सेल दिया था, बारह हज़ार सात सौ दस से छः सौ तीस का टारगेट था, वहाँ पे इसको बुक किया। अतुल लिमिटेड को तिरसठ सौ इकसठ पे बुक किया था, इसमें सात आठ रुपये की मूवमेंट आई थी, बट ये बाद में बहुत ऊपर भाग गया था। ये जे एस डब्ल्यू का मेरा तीन सौ पैंतीस का टारगेट है, ग्यारह छब्बीस में कॉल पे दी, कॉल दी थी, तीन सौ पैंतीस का टारगेट इसका हो गया था। फिर उसके बाद वेंकीज को बाय किया था, वेंकी को बाय करके वन फाइव सेवन फाइव पे बुक किया इसको। इंफ्राटेल को बाय किया एक सौ अस्सी पे बुक किया। क्विक हील को बाय किया एक सौ पचपन पॉइंट बीस पे बुक किया। आरती ड्रग को बाय किया था साढ़े छः सौ तक ये शेयर गया, वहाँ पे बुक किया। हैप्पीएस्ट बेनिफिट में पचास पैसे की मूवमेंट आई, वो स्मॉल प्रॉफिट बुक कर लिया। फ्री में हम लोगों को अगर पचास फिफ्टी पैसा मिलता है तो अच्छी बात है। एशियन पेंट्स को सेल किया तो इक्कीस सौ सिक्सटी एट पे बुक किया। डी मार्ट को सेल किया तो तेईस सौ बहत्तर सत्तर पे बुक किया। फिर उसके बाद एच डी एफ सी को सेल किया था, यहाँ पे बारह सैंतालीस में निफ्टी को फिर दोबारा सेल किया था बारह हज़ार सात सौ दस के पास। मैंने बोला सेल कर दो इसको स्टॉप लॉस लगा के, तो फिर बारह हज़ार छः सौ चालीस का टारगेट था मेरा, वहाँ पे बुक किया। एच डी एफ सी को तेईस सौ रिवाइज स्टॉप लॉस के साथ तेईस सौ बाईस सौ नब्बे के पास बुक किया। फिर उसके बाद पे इंडस्ट्री को सेल किया था बाईस सौ बहत्तर के पास बुक किया।
बस यही मेरी इंटरडे कॉल्स थी आज, तो काफ़ी इंटरडे कॉल्स भी बुक की और Power Finance का मैंने आप लोगों को नतीजे शेयर कर दिए हैं कि सिंपली और सिंपली दो रुपये का स्टॉप लॉस रखो, ज़्यादा एक्सपेक्ट करो मार्क मत एक्सपेक्ट मत करो मार्केट से, थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट करके ही गेन कर सकते हो। 99 से नीचे मत रखना इसको। Power Finance के नतीजे मैंने आप लोगों को शेयर कर दिए। वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर कर सकते हो। थैंक्स गुरचरण यार।